सियासत में बड़े बदलाओ के आसा नगीना में अपनी पार्टी के बूते चुनाओ में उत्रे चंद सेखर ने मजबूर जीत हांसिल की है परहाल चंद सेखर की जीत को दलित सियासत के लिए बड़ा बदलाओ माना जा रहा है इसके साथ ही इमरान मसूत की जीत में भी चंद सेखर का बड़ा रोल माना जा रहा है आपको बता दें कि लोकसवा चुनाओ में मायावती ने चंद सेखर को दलित नेता का तमगान देते हुए किनारा कर लिया था चंद सेखर ने समाजवादी पार्टी के राश्ट्री अध्यक्ष अकलेश यादव से भी लोकसवा चुनाओ में सीट की पेश कस की लेकिन उन्होंने भी दरकिनार कर दिया था फिर निर्नायक भूमिका निभाने जा रहा दलित मोटन फिलाल उत्तरप्रदेश की दस विधान सबा सीटों पर होने जा रहे उप्चुनाओ में भी दलित मोटन निर्नायक भूमिका निभाने जा रहा है जिसकी जलक लोगसबा चुनाओ में देखी जा चुकी है और उप्चुनाओ में ये ताई सिर्फ चंद सेखर आजाद और मायावती के बीची सिमटकर नहीं रहने वाली है वहीं चंद सेखर ने किसी भी पार्टी से कड़बंदन करने से इंकार कर दिया है उनका कहना है कि गड़बंदन जनता से है और इसी के सहारे यूपी में उप्चुनाओ लड़ेंगे जनता ने इन सभी पार्टीयों को देख लिया और भरोसा उठ चुका है उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी इस चुनाओ में नए लोगों को मौका देगी चंद सेखल लगातार दलित मुस्लिम आदिवासियों का आवाज उठा रहे हैं दरसल उत्तरपदेश में दस्वितान सभा सीटों के लिए जल्दी उप्चुनाओ होने जा रहा है यूपे से जुड़े सभी राजरिंदिक दल उप्चुनाओ की तैयारियों में जुटे हुए हैं विजेपी में जारी जगडे के बीच मुख्य मंत्रियों की आदित नात ने तो पहले से ही तीस मंत्रियों की टीम बना कर काम पर लगा दिया है बरहाल आपसी लड़ाई अपनी जगा है लेकिन डिप्टी सीम केशन प्रसाद मौरे अपनी जारतर सोसल मीडिया पोस्ट में एक बात जरूर कहते हैं तो हजार सत्ताइस में दो हजार सत्रा दोहराना है कमल खिला है फिर खिलाना है बिजेपी और कॉंग्रेस तो अपने अपने गडबंदनों के साथ चुनाव लगने जा रहे हैं लेकिन चंद सेखर आजाद और मायावती दोनों ने अकेले बूते मैदान में उतारने की घोशना कर रखी है और जिस तरह से संसद में विपक्ष के नेतर राहूल गांदी ने जाती कर जंगरना का मुद्दा उठाया है उसके वितार यूपी उप्चुनावों से बर्बस जूड जाते हैं आजाद समाज पार्टी उतारेगी अपने केंडिडे नगीना से सांसा चंद सेखर आजात रावड कह रहे हैं देश सितों को ध्यान में रखते हुए हमारी पार्टी ने लोकसवा की सभी सीटों पर अपने प्रत्याशी नहीं उतारे लेकिन उत्तर प्रदेश में हो रहे उत्चुनाओं में आजाद समाज पार्टी अपने केंडिडेट उतारने का नेड़ने लिया है आजाद समाज पार्टी की प्रदेश कारण करनी तयार कर रही है उत्तर प्रदेश के विदान सवाउ चुनावों की दसीटों पर हम बड़ी मजबूती से चुनाव लड़ेंगे किसी राजनितिक दल के साथ चुनाव लड़ने की बात पर भी मार्मी नेता चंद सेखर आजात किसी से भी राजनितिक दल से गड़बंदन करने से इनकार करते हैं सवाल उठता है कि चंद सेखर आजाद के अकेले चुनाव लड़ने की वज़ा उनका खुद किसी पार्टी के साथ गडबंदन न करना है या कोई भी पार्टी उनकी आजाद समाज़ पार्टी से हाथ मिलाने को तयार ही नहीं है दरसल संसत पहुँच जाने के बाद लगता है चंद सेखर का अपने आप पर भरोसा बढ़ गया है वना 2022 के विधान सवा चुनाव में तो समाज़वादी पार्टी के साथ गडबंदन करना चाहते थे लेकिन अकलेश यादव उनकी मांग पूरी नहीं कर पाए बाची तूट जाने पर चंद सेखर आज़ाद ने अकलेश यादव पर दलितों का अपमान करने आरोप लगाया और दोहराया कि जितनी जिसकी आबादी उतनी उसकी हिस्सेदारी लोग सबाच चनाव से पहले हुए उपचनावों में भी चंद सेखर आज़ाद ने गडबंदन की कोशिश की थी वो आरेलडी नेता जैन चौधी तक तो पहुँच भी गए लेकिन अकलेश यादव ने पासी नहीं पटकने दिया कांशी राम की राज़्डेतिक विरासत पर दावा लोग सबाच चनावों में तो अकलेश यादव का पीडिये फॉर्मुला सफल रहा और अब राहूल गांदे भी उस फॉर्मुले पर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन चंद सेकर आजाद और मायावती अपने अलग रास्ते ही चल रहे हैं चंद सेकर आजाद भी दलीतों और मुसल्मानों को साथ लेकर चलने की कोशिश कर रहे हैं दलीतों में भी चंदसेकर आजात खुद को BSP के संस्थापक कांशी राम के सिद्धानतों पर चलने और उनकी राजनेतिक विरासत पर दावा जताने लगे हैं चंदसेकर आजात का आरोप है कि मायावती कांशी राम के सिद्धानतों को छोड़ चुकी है क्योंकि उनको दलितों के हितों की कोई फिक्र नहीं है। दरसल चंदसेकर संसत पहुंच जाने के बाद मौके का हर संभव फायदा उठाने में जुड़ गए है। बात नीजी छेत्र में अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य पिछले वर्गों के लिए आरक्षन अधिनियम 2024 की इसकी पैरवी में चंदसेकर कसर नहीं उठा रहे हैं। चंदसेकर राजात के विधेयक में नीजी छेत्र सैंचिडिक संस्थानों और ऐसे अन्य पतिष्ठानों में आरक्षन की मांग की गई है। जिन में कम से कम 20 लोगों को रोजगार मिलता है और सरकार का कोई विती हित नहीं होता है। विधेयक का जो मकसद बताया गया है उसके मताबिक मौझूदा दौर में सिर्फ सारवजनिक छेत्र के लिए उपलत आरक्षन के लाप को नीजी छेत्र तक बढ़ाना है। विधेयक का संसफ से पास होना न होना अलग मसला है लेकिन इससे कम से कम नीजी छेत्र में आरक्षन पर बहस तो आगे बढ़ी जाएगी और मामला ऐसा है जिसका विरोध करना किसी के वस की बात नहीं होगी चाहे विचन्द सेखर आजात के कितने भी खिलाफ क्यों नहोग प्रस्तावित कानून की पैरवी कर रहे चन्द सेखर सपा कॉंग्रेस और बिजेपी की तयारी ये चंद सेखर आजाद की ही चुनावती है जो मायावती भी हरकत में आ गई है लोगसबा चुनाव की नतीजे आते ही मायावती ने भतीजे आकास आनन्द को फिर से B.S.P. का नेशनल कोडिनेटर और अपना उत्रादिकारी बना दिया है लोकसवा चुनाओं के दोरान मायावती ने आकाश आनन्द को अपरिपक्प मानते हुए दोनों जिम्मेदारियों से मुख कर दिया था लेकिन चंद सेखर आजाद के नगीना से सांसत बनते हुए आकाश आनन्द को फटफट मैच्चुर भी मान लिया परहाल दलिक वोट बैंक का चमतका लोकसवा चुनाओं में तो देखा ही जा चुका है UPQ चुनाओं में भी नजर आने वाला है और दलिक वोटर की भूमी का सिर्फ चंद सेखर आजाद और मायावती तक ही सीमित नहीं रहने वाला है बलकि अकलेश यादव और राहूल गांदी भी उसी दाएड़े में है स्पेशल टेक्स के न्यूस इंडिया